तो भाई इस वीडियो में हम किसी दो वेरिएबल्स के दरमियान जो ताल्लुक़ है उसको समझने की कोशिश करेंगे और फिर देख लेंगे कि इस ताल्लुक़ को हम ग्राफ की मदद से किस तरह से दिखा सकते हैं। तो मिसाल के तौर पे ये जो हमारा हॉरिजॉन्टल एक्सिस है, जो कि यूँ बाएं से दाएं तरफ जा रहा है, वो निशानदही कर रहा है किसी चीज़ की कीमत की। और ये जो वर्टिकल एक्सिस है जो कि ऊपर से नीचे जा रहा है, ये दिखा रहा होगा उस चीज़ की मांग या डिमांड को। और हम ग्राफ का पहला क्वाड्रेंट ही बना रहे हैं क्योंकि इसमें दोनों ही एक्सिस पे मस्बत इकदार ही होंगी। भाई कीमत भी मस्बत ही ली जाती है और मांग भी मस्बत में ही होती है, इसलिए हमें फिल वक्त इसी क्वाड्रेंट की ज़रूरत है। तो अब ज़रा देखते हैं कि इनका आपस में क्या ताल्लुक होगा। तो फ़र्ज़ करते हैं कि इस चीज़ की कीमत कम होगी तो बहुत से लोग इस चीज़ को ख़रीदना चाहेंगे और इसलिए इसकी मांग जो है वो ज़्यादा हो जाएगी। बल्कि इसी सूरत हाल को ज़रा और शिद्दत से फ़र्ज़ करके देखते हैं। तो अगर ये चीज़ मुफ्त में मिल रही होगी तो इसकी डिमांड तो बहुत ज़्यादा होगी और ग्राफ पे ये नुक्ता कुछ यहाँ आ जाएगा। अच्छा, अब फ़र्ज़ करते हैं कि थोड़े दिनों बाद वो चीज़ मुफ्त में नहीं मिल रही, बल्कि अब वो थोड़ी कम कीमत पे मिल रही है, तो जाहिर सी बात है कि अब कुछ लोग इस चीज़ को लेना नहीं चाहेंगे और इसकी मांग थोड़ी सी कम हो जाएगी। ये नुक्ता फिर कुछ यहाँ बन जाएगा। अच्छा, अब अगर इस चीज़ की कीमत थोड़ी सी और बढ़ाई जाती है तो फिर मज़ीद कुछ लोग इसको लेना नहीं चाहेंगे या उसको शायद ख़रीद ना पाएँ और यूं इसकी मांग मज़ीद कम हो जाएगी। और भाई अब फ़र्ज़ करते हैं कि उस चीज़ की कीमत बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दी जाती है, तो अब इस चीज़ की मांग बहुत ही कम हो जाएगी। और अब अगर हम इन नुक्तों को जोड़ दें तो हम देखेंगे कि ये जो लकीर है वो असल में मांग और कीमत के बीच में जो ताल्लुक़ है ना, उसको दिखा रही है। अच्छा, अब ज़रूरी नहीं है कि ये लकीर ही हो, ये भी मुमकिन है कि ये एक कर्व हो, लेकिन इस वीडियो के लिए हम इसको लकीर ही मान लेंगे क्योंकि हम लीनियर ग्राफ पे ही बात करना चाह रहे हैं। और इसके ताल्लुक़ के बारे में अगर हम बात करें तो हम कहेंगे कि भाई जब इस चीज़ की कीमत बढ़ती है तो इसकी मांग जो है वो कम हो जाती है, और जब उसकी मांग बढ़ी हुई होती है तो उस चीज़ की कीमत कम होती है। चले अब ज़रा एक और मिसाल देख लेते हैं। फ़र्ज़ करते हैं कि अब हम ज़मीन की मांग देख रहे हैं और अब एक्स एक्सिस या हॉरिजॉन्टल एक्सिस से हम दिखा रहे होंगे आबादी को और वाई एक्सिस या वर्टिकल एक्सिस से हम दिखा रहे होंगे ज़मीन की मांग को। तो पहले मान लेते हैं कि आबादी ना बिल्कुल भी नहीं है, यानी आबादी सिफर के बराबर है अब जाहिर है कि अगर आबादी नहीं है तो ज़मीन किसी को चाहिए ही नहीं होगी और इसलिए ज़मीन की मांग भी सिफर के बराबर हो जाएगी। अच्छा, अब जैसे जैसे आबादी बढ़ेगी वैसे वैसे ज़मीन की मांग भी बढ़ती जाएगी, क्योंकि भाई अब लोगों को घर बनाने होंगे, स्कूल बनाने होंगे वगैरह वगैरह। और इसी तरह से अगर आबादी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है तो ज़मीन की मांग भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और अब इनको अगर हम जोड़ेंगे तो हमारे पास इस किस्म की एक लकीर आ जाएगी। और यहाँ भी ज़रूरी नहीं है कि लकीर ही बने, यहाँ इस किस्म का कर्व भी बन सकता है या इस किस्म का कर्व भी बन सकता है, लेकिन अभी के लिए हम लकीर पे ही ध्यान देंगे। और इस ग्राफ को देखकर अगर आपसे कोई पूछे कि आबादी और ज़मीन की मांग के बीच में क्या ताल्लुक है, तो मेरे ख़याल से आप ये बता सकेंगे कि जैसे जैसे आबादी बढ़ती है वैसे वैसे ज़मीन की मांग भी बढ़ जाती है। अच्छा, अभी तो हमने बहुत ही मखसूस मिसालों से इस बात को समझा है, लेकिन हम चाहें तो बिल्कुल आम वेरिएबल्स की मदद से भी इन सारी बातों को समझ सकते हैं। जैसे फ़र्ज़ करें हमें इस किस्म का कोई ग्राफ दिया हुआ है जिस पे इस तरह की एक लकीर बनी हुई है और हमसे कहा जाता है कि ये एक्स एक्सिस है और ये जो है वो वाई एक्सिस है। और अब अगर आपसे कोई पूछता है कि जब एक्स में कोई तब्दीली आती है तो वाई के साथ क्या होता है, तो मुझे पूरा यकीन है कि आप इस ग्राफ को देख के एक्स और वाई के बीच का ताल्लुक बहुत ही आराम से समझा पाएंगे। भाई यहाँ एक्स बढ़ रहा है और जब एक्स बढ़ता है तो हम देखते हैं कि वाई भी बहुत मज़े से बढ़ जाता है। अच्छा, अब अगर हमारे पास इस किस्म का कोई ग्राफ होता जिस पे इस तरह की कोई लकीर बनी होती और ये होता ए एक्सिस और इसको हम कह देते हैं बी एक्सिस। भाई अब अगर कोई पूछता कि बताओ कि जब ए बढ़ता है तो क्या होता है, तो इस सवाल का जवाब देने के लिए आप इस लकीर पे कोई नुक्ता चुनते। फ़र्ज़ करें कि आप ये नुक्ता चुनते और फिर देखते कि जब यहाँ पे हम ए को बढ़ाते हैं तो बी तो कम हो जाता है क्योंकि ये नुक्ता इससे नीचे है। तो यहाँ जब ए बढ़ता है तो बी कम होता है। और भाई अब अगर आप गौर करें तो जब दोनों वेरिएबल्स एक साथ बढ़ रहे होते हैं तो लकीर बाएं तरफ से नीचे से ऊपर जाती है दाएं तरफ, तो इसकी ढलान या स्लोप मस्बत होती है। अच्छा, अब जब एक वेरिएबल के बढ़ने से दूसरा वेरिएबल घट रहा होता है या कम हो रहा होता है तो लकीर बाएं तरफ ऊपर से नीचे जाती है दाएं तरफ, और इसलिए इसकी ढलान या स्लोप मनफी होती है।